दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगे कि सूपर सॉफ्ट दही बड़े किस तरीके से बनाए जाते हैं तो वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा अगर चैनल पर नूँ हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक कर दीजेगा तो चले शुरू करते हैं सूपर सॉफ्ट दही बड़े बनाना तो दोस्तों यहां पर मैंने उरत की डाल ली है और इसे मैं सोक करूंगी पानी में तीन से चार घंटे के लिए तो आदा कप डाल मैंने लिया है और इसको पानी डाल कर मैं ढखकर सोक होने देती तो चले तीन से चार घंटे में दाल अच्छी तरीके से फूल जाते हैं और दाल अच्छी तरीके सोक हो चुकी है तो इसे मैं वाश कर लूँगी और वाश करने के बाद इसे मैं ट्रांसफर कर दूँगी ग्राइंड जार में जिसमें मैं इसका पेस्ट बनाऊंगी तो किसी भी बरतन में तो यहां पर इस काटोरे में मैं इस पिसे हुए डाल को ट्रांसफर कर दे रही हूँ इसे मैंने अदरक हरी मिर्ची और नमक पहले ही शामिल कर लिया था इसलिए और कुछ भी डालने की जरूरत नहीं है अब बस हमने यहां पर दाल को अच्छी तरीके से फ पानी ले लिया और इसमें डाल डाला है जैसी डाल ऊपर फ्लोट करने लगे का अच्छी तरीके से फिट चुका है तो चलो इसे फ्राई करना शुरू कर देते हैं तेल गरम है दोस्तों गरम तेल में हम इस तरीके से हातों की हेल्प से जितनी भी बड़े की साइज आपको लाइट में ही अच्छा लगता है तो चले इसकी साइट को चेंज कर लेंगे और साइट को चेंज करते हुए दोस्तों यहां पर इसे अच्छे से हमने फ्राई कर लेना है तो जब यह अच्छी तरीके से फ्राई हो जाएगा दोस्तों तो हम इसे ट्रांसवर कर देंगे पा पानी मे ले लिया और पानी मे बड़ेको चिनी मेने बढ़े कोँ टाल लोग पानी में रेखकें और यहमाइन उपानी प्रपा सिंफा है तब तक हम दही का मेक्षर रेडी कर लेते हैं तो दही के लिए भी मैंने ग्राइंडर जार का इस्तिमाल किया है क्योंकि यह जल्दी और इजी हो जाता है तो दही को मुझे अलग से मेहनत करके फेटने की जुरूरत नहीं पड़ती है दही के साथ हम इसमें शामिल कर देंगे चीनी क्योंकि मैं इसे थोड़ा सा मीठा भी टेक्स्च्चर दे रही हूं अगर आप नहीं चाहते हो चीनी मिठास नहीं चाहते हो दही बड़े में तो उसके सिप कर सकते हो साथ ही मैंने इसमें काला नमक डाल दिया और इसे एक बारी बस पल्स पर आपने चला लेना है बह को हम हाथों की मज़्सी कर फ्लेस करने बड़े को प्लेट में रक लेते है इस तरीके से तो चले हैं अब इसके ओ बड़े को zrobić आप अब इसके उपर अगर डालेंगे दाही जिसे अब हमने फैटा था तो यहाँ पर ने इस पोड़ेता पर दाल दिया just now हमने इसमें भी आमा यहां पर रोस्टेट क्यूमिन पाउडर भी डाला है जीरा का पाउडर भूना हुआ जीरे का पाउडर तो यह भी इस पर डाल दिया है मैंने थोड़ा से ज़ाधा क्वांटिटी में डाला है क्योंकि मुझे जीरे का फ्लेवर बहुत ही ज़ादा अच्छा लगता है और दही चतनी है यह सिंपल धनिये वाली चतनी है और यह यमी सा सूपर सॉफ्ट दही बड़ा जो है बन कर तयार है दोस्तों तो रेसेपी पसंद आए तो लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब करें अलाहाफिज